Welcome student, आज हम लोग discuss करेंगे, डिफ्रेंसिविलिटी की बारे में, आज हम लोग discuss करेंगे, डिफ्रेंसिविलिटी, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे आज discuss करेंगे, तो डिफ्रेंसिविलिटी जो है, यह टम आता है डिफ्रेंसिविलिटी से, मतलब डिफ्रेंसिएशन से आता है डिफ्रेंसिविलिटी और डिफ्रेंसिएशन का और एक मतलब होता है डिफ्रेंसिविलिटी तो इसमें हम लोग थोड़ा discuss करेंगे कि डिफ्रेंसिविलिटी ची तो पहले से जो हम लोग को पता है कि y equals to f of x, इसके उपर थोड़ा आप focus करेंगे, कोई भी function हो f of x, y equal to f of x, कोई भी function हो, x के जगा पे कुछ डालेंगे, तो हमको y मिलता आ जाएगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं order pair, इसको हम relation function में और एक बार cover करेंगे, जो order pair बोलते हैं, उसको हम 2D plane में plot करके, plotting करके कुछ curve या फिर इसका कुछ graph वहाँ पे हम लोग लेके आते हैं, तो ये वाला graph जो है, इसको हम अभी continuity में पढ़ चुके हैं, आपको उपर description में continuity के बारे में, मतलब उपर i button में continuity के बारे में मिल जाएगा, link मिल जाएगा वीडियो का, तो कोई graph बनता है, मान लीचे ऐसा कुछ graph बन गया, कोई भी function हो, graph बन गया, यह अगर continuous चलता है, तो इसको हम continuity बोलते हैं, continuous बोलते हैं, जहाँ पर break हो, ऐसा कुछ break हो गया, तो उसको discontinuous बोलते हैं, अगर यहाँ पर break हुआ है, तो यह एकर x equal to, यहाँ पर क्या है, x में discontinuous हो गया है, ठीक है, यह तो हो गई continuous की बात, अब देखते हैं, differentiability क्या चीज है, अगर कोई function को जब हम trace करते हैं, उसका curve बनाते हैं, 2D plane में, x axis, y axis लेके, तो यह से कुछ आ गया, उसका graph, यहाँ पर अगर एक unique tangent बनता है, देखिए, यहाँ पर यह tangent हैं हम लोगों का और यह मान लिजिए, यह वाला function का curve है, यह वाला function का curve है, यह वाला, यह curve है, ठीक है, तो इसका, इसी point है, मतलब x equal to 3 के जगह पे, एक unique tangent, एसा नहीं कि 2, 4, 5, 10 tangent बना देंगे, बस एक unique tangent अगर बनता है, तो हम लोगों क्या बोलते हैं, this function और यह जो function है, is differentiable at x equal to 3 बोलते हैं हम लोग, साही, यह हो गया differentcibility, मतलब इसका differentcibility हम लोग ने check कर लिया, कि x equal to 3 के जगह पे, एक unique tangent बन रहा है, तो यह तो feasible नहीं है, यह तो possible नहीं है, कि हर graph का इससे, मतलब हर function का इससे graph हम लोग draw करेंगे और check करते जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज हम लोग को, पता चला, क्या है वो link की, differentcibility का मतलब क्या होता है, unique tangent बनाना, ठीक है, यहाँ पे और एक चीज हम लोग देख लेते हैं, derivative का मतलब होता है, derivative का मतलब होता है, slope of tangent, slope of tangent, मतलब, अगर कोई function है, ठीक है, उसका यहाँ पे मैंने क्या-क्या, एक tangent ड्रॉ कर दिया, ठीक है, तो यह जो tangent बना है, इसका slope जो होगा, वो होगा, इस function का derivative, ठीक है, जैसे कि हम लोग parametric form में question discuss किये थे, d, मतलब हम लोग को निकालना है, dy by ds, dx at x equal to 4, तो हम क्या करते हैं, dy by dx निकालते हैं, फिर x के जगार पे 4 substitute कर देते हैं, तो यह मान लिज़, अगर 4 है, तो यहाँ पे जो tangent बना है, यह इसको t1 ले ले लेते हैं, tangent जो है t1, t1 का slope जितना होगा, dy by dx at x equal to 4 उतना होगा, ठीक है, मतलब derivative का मतलब होता है, कोई भी function का derivative का मतलब होता है, अगर हम लोग यह, हम लोग को given नहीं है, x equal to 4 given नहीं है, बस हमको dy by dx निकालना है, तो dy by dx का मतलब होता है, आपना y जो है हम लोग का f of x है, इसका graph बना लीजिये, f of x है, इसका graph बना लीजिये, graph बनाने के बाद, डी वे डी एक्स का जो निकलेगा आपको फॉर्मूल आप लोगो पता होगा चेंडूल बगरा बगरा डालके आपने निकाल दिया डेरिवेटिव क्या है तो इसका मतलब क्या बना इस ग्राफ के किसी पी जग भे अगर मान लिजी यह ग्राफ है इसका y equal f of x किसी पी जगह पर अगर हम लोग tangent ड्राफ करेंगे तो उसका slope इस टाइप का आएगा तो आप पुछेंगे कि भई यहां पे क्या होगा च्रोप तो यहां पर चेक कर लिजी x क्या है मान लिजी यहां पर x है तो जो डेरिवेटिव आया है x के जगह पर माइनस वन डाल दीजे, ठीक है, ये टेंस टू नहीं है, मैं इसे डाल दिया हूँ, नहीं तो ये काम करते हैं, x के जगार पे हम लोग माइनस 1 डाल देंगे तो यहाँ पर जो tangent ड्रो होगा उसका tangent उसका slope आपको कब मिलेगा जब आप इसका जो derivative होगा उसके derivative में x के जगह पर माइनस 1 डाल देंगे सही है तो अब देखते हैं differentiability के यह first part है इसके बाद second part आएगा और यह जो first part है इसमें हम conceptually थोड़ा इसके उपर discuss करेंगे second part में जो board के हिसाब से formula है उसके उपर discuss करेंगे ठीक है तो क्या करेंगे जैसे कि हम लोग देख रहेते y equal to f of x में हम लोग continuity कैसे चेक करते हैं कि हम देखते हैं कि x के जगह पर क्या डालने से y exist y does not exist x के जगह पर क्या डालने से y does not exist यह तो होगे हम लोगा continuity का तो differentiability में यही the same चीज हम लोग को repeat करना है हमको क्या निकालना है अगर y equal to f of x है then we have to find out dy by dx इसको निकालना है फिर देखेंगे और इसको हम लोग लिख सकते है f dex x कुछ भी आप मान के चलिए आप देखेंगे कि अब इसके लिए देखेंगे ठीक है एक्स के जगह पर क्या डालने से f dex x और you can say dy by dx does not exist ठीक है dy by dx एक्जिस्ट नहीं करेगा x के जगह पर क्या डालने से dy by dx एक्जिस्ट नहीं करेगा ठीक है कुछ example देखते हैं फिर पता तल जाएगा हम लोग को मान लिजिए dy by dx हमको निकालना है सबका निकालना है तो पहले मान लिजिए function y equals to sin x है तो dy by dx क्या होगा cos x ठीक है अब देखेंगे कि cos x में जो x है x के जगह पर क्या डालने से पूरा का पूरा dy by dx जो की यहां पे क्या है cos x exist करता है या नहीं करता है ठीक है तो हमें पता है continuity का जिनलों का concept क्लियर है उनलों को पता होगा cos x हमेशा exist करता है x के जगह पर आप कुछ भी real number डाल दो यह exist करेगा तो इसका मतलब क्या हो गया cos x exist कर रहा है इसका मतलब क्या हो गया sin x जो है अब देखिए cos x जो है x के हर कोई value पे exist करता है तो इसी लिए sin x differentiable at r और आप इसे लिख सकते है on r और क्या लिख सकते है everywhere ठीक है इसका मतलब क्या हुआ यह तो आपने algebraically check कर लिया तो इसका मतलब क्या है जो sin x है sin x के curve इस तरह से चलता है चलता है sin x का curve यह हो गया यहाँ पर हम लिख सकते है f of x equal to sin x यह x-axis यह y-axis और यह आपका origin 0 तो since cos x हर जगा पे exist कर रहा है तो इसलिए sin x जो है यह differentiable हो गया इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है sin x का जो curve है आप यहाँ पे कोई भी point ले लिए बहुत सारे points है sin के ठीक है यह sin का curve है ठीक है यह one हो गया और यह हम लोगा pi by two है ठीक है x मतलब x के जगह पे pi by two डालेंगे तो y का value 1 आता है उससे सबसे मैंने यह graph बना है इसको sin wave बोलते हैं physics में भी आप लोग ने पढ़ा होगा तो इसमें क्या हो गया sin x का जो curve है इस curve में जो भी point आप select कीजिए और वहां पर tangent ड्रॉ कीजिए तो एक ही tangent बनेगा unique tangent बनेगा क्योंकि यह differentiable on everywhere है ठीक है समझ माया और दो तिन ले ले लेते हैं मान लिजे y is close to x square रहा ने ने 1 by x लेते हैं जो नहीं होगा differentiable तो इसका dy by dx क्या होगा निकाल देंगे क्या होगा इसका मतलब x to the power minus 1 है इसका derivative कैसे निकालते है माइनस 1 आगे आएगा x का power एक घट जाएगा तो माइनस x to the power minus 2 और माइनस 1 by x square यह अब हमको देखना है अगर इसका differentiability चेक करना है तो इसका derivative जो की यह है इसके ओपर focus करना है यह कब exist नहीं करेगा when x equal to 0 minus 1 by x square does not exist चेक है यह exist नहीं करेगा तो इसका मतलब यह जो 1 by x है 1 by x is not differentiable at x equal to 0 मतलब x जब 0 होगा तो यह differentiable नहीं होगा मतलब इसका जो graph होता है इस तरह का होता है graph यह अगर गेप रहता है x equal to 0 के जगे पर यह differentiable नहीं होगा मतलब at x equal to यह इसका जो graph आएगा उसमें x equal to 0 जो के जगे पे हम unique tangent draw नहीं कर सकती तो यह रहा आप लोगों का differentiability check करना जो की concept है जो की theory है इसका इसके बाद हम आएंगे जो हम लोगों के textbook में रहता है left hand derivative और right hand derivative चेक करके उसके उपर और थोड़ा interestingly brief करेंगे next topic next video में तो तब तक देखते रहे हैं यह सब क्या सब हो रहा है किस तरह का concept हम लोग को मिल रहा है देखने के लिए और कुछ भी doubt हो तो you are with cmc at the red gmail.com में mail कीजिए thank you thank you for learning cmc